बच्चों आप सबको मेरा नमश्कार सबको मेरी रांगराम कैसे हैं आप लोग मैं भी बहुत बढ़िया हूँ मैं ठीक हूँ इन्होंने मेरे को जेल में डाल दिया था आप लोगों ने देखा होगा पांच महीने जेल में रहा जूटा फर्जी केस करें सीधा जेल से आप लोगों के बीच में आ रहा हूँ इन्होंने बड़ी कोशिश करी जेल में मिर को तोड़ने की तरह तरह से इन्होंने यतनाएं दी इनका मकसद तक किसी भी तरह से केजरिवाल को जुका दो केजरिवाल जो समान्य मुझरिम होते हैं उनको जो सुविधाई मिलती हैं जेल में वो भी नहीं दी गई कई दिनों तक तो मेरी दवाई बंद कर दी इनोंने पता नहीं क्या करना चाहते थे मेरे साथ ये मेरे को तोड़ना चाहते थे लेकिन इनको ये निपता मैं अरियाने का हूँ मेरी रगों में अरियाना का खून दोड़ रहा है तुम किसी को भी तोड़ सकते और याने वाले को नहीं तोड़ सकते और उन्होंने जो कुछ भी करा मेरे साथ हरियाना का बच्चा बच्चा उसका बदला लेगा लेगा कि नहीं लेगा इन्होंने मेरे को जेल बेजा अब हरियाने वाले इनको हरियाने से बाहर बेजेंगे दोस्तों पूरा हरियाना इस टाइम बदलाव चाहरा है पूरा हरियाना जहां जाओ पता चलता है कि लोग इनको गाऊ में ने गुसने दे रे, गलीमे में ने गुसने दे रे, पूरा अर्याना बदलेव चारा इस टाइम, और अभी तक अर्याने में क्या था? पार्टी इससे नराज होगा इसको वोट दे दिया इससे नराज होगा इसको वोट दे दिया इस बार आपके सामने इमानदार पार्टी आई है इस बार इमानदार पार्टी आई है जब मैं जेल में था इन्होंने बहुत कोशिश करी हमारे MLA खरीदने की इन्होंने का दिल्ली के MLA खरीद लेंगे दिल्ली सरकार तोड़ देंगे पंजाब की सरकार गिरा देंगे एक MLA नहीं टूटा हमारा एक MLA नहीं तोड पाए, MLA तो छोड़ा, एक कारेकरता नहीं तोड पाए यह हमारा इतनी कटडर इमानदार पार्टी इतनी कटर इमानदार पार्टी अमैं अभी जेल से लोटा मैं चाहता बड़ी आराम से मुख्यमंत्री की कुर्सी पे बैठ सकता था पर मैंने का नहीं 14 साल के वनवास के बाद जब भगवान राम लोटे थे सीता मैया को अगनी परिक्षा देनी पड़ी थी केजरीवाल भी अगनी परिक्षा देगा अपनी ये लोग मेरे उपर आरोप लगाते हैं केजरीवाल बेइमान हैं केजरीवाल भ्रष्ट है केजरीवाल चोर है मैंने दिल्ली की जनता को कहा मैं स्तीफा दे रहा हूं अगर आपको लगता है केजरीवाल चोड़े मेरे को वोट मत देना अगर आपको लगता है केजरी वाल इमानदार है तभी मेरे को वोट देना और अगर दिल्ली की जनता को लगता है केजरी वाल इमानदार है और दिल्ली की जनता मेरे को वोट देके जिताएगी तभी मैं दुबारा सीम की कुर्सी बे बैठूंगा नहीं तो सीम की कुर्सी पर नहीं मुझे नहीं लगता किसी भी नेता ने आज ता कितनी हिम्मत किये इस तरह का बयान देने के दोस्तो आज आपके सामने विकल्प है एक तरफ आपके अपने चहेते आधर्ष जी हैं आधर्ष पाल जी हैं एक तरफ चौबिस घंटे आप लोगों के बीच में रहते हैं सुख दुख में काम आते हैं सब लोग जानते हो आप लोग इनको आपके चहेते आपके भाई आपका बेटा और दूसरी तरफ कवर पाल है दूसरी तरफ शिक्षा मंत्री आपका बेडा गर्क कर दिया उसने अर्याने के स्कूलों का बेडा गर्क कर दिया पूरे अर्याने का करा की नहीं करा पूरे हर्याने के अंदर शिक्षा माफिया चल रहा इस टाइम प्राइवेट स्कूलों का प्राइवेट स्कूल मन मानीं प्रिस बढ़ा रहे हैं गुंडा गर्वि कर रहे नहीं कर रहे हैं और इनके सरकार मिली हुए उनके साथ दिल्ली के अंदर अमने सरकारी स्कूल शांदार कर दिये पता है कि नहीं आपको दिल्ली के अंदर प्राइवेट स्कूलों की गुंदागर्दी पंदगर्दी पता है कि नहीं आपको हर्याने में भी करके दिखा देंगे हर्याने में भी करके दिखा देंगे पूर आरियाना तो छोड़ो मेरे को ये बता दो पिछले दस साल दस साल में कमर पालने जगादरी के लिए एक काम कराओ तो मेरे को बता दो एक काम कराओ एक काम भी नहीं करा उन्होंने फिर क्यूं वोड़ देते हैं उसको फिर क्यूं वोड देतें उसको इस बार इनको मौका दे के देखो इस बार इनको मौका देखो मिरेको बतायाक़ अब ये यहां पे पीतल के बर्तनों का हब होता था जगादरी है कि नहीं है सारी industry बंदो गई सब बंद कर दिया रोज़गार चने गए क्या दिया बीजेपिने आपको ब्रश्टाचार, बेरोजगारी, महंगाई और आपके बच्चों को नशा दिया उन्होंने और कुछ नहीं दिया उन्होंने कि इस बार पूरा हर्याना बदलाव मांग रहा है और हर्याने में जो भी सरकार बनेगी आपोट के बिना नहीं बने गिया आम आदमी पार्टी की इतनी सीटे आ रही है आने के बाद मैंने इसान गया इतनी सीटे आ रही है कि जो भी सरकार बनेगी आपनी पार्टी के सप्रोट के बिनानी बनेगी और पूरे अर्याने में सबसे पहले सीटे बहें इस वार दो